जब Bigg Boss से मैं गई हूँ तो सलमान खान से कई एक दाएँ बात हुई है, लेकिन उस नंबर पे घंटी तो जाती रही है, लेकिन अब फ़ोन रिसीव नहीं कर रहे हैं। जिस तरीके से अपनी जिला जेल होती है उसी तरीके से Bigg Boss की जेल होती है,
अरे डॉली बिंद्रा, मनोज तिवारी या श्वेता तिवारी किसी से बातचीत होती है?
खाली से अभी हो जाती है।
ये आप तेरह साल की थी जब आप अगवा करके गए गई, कौन ले गया?
जी हाँ जी। हमारा तिरानवे में कनो अपहरण हुआ था, तीन साल के बाद में मैंने हथियार उठाया है। एक दो साल रह के नहीं आई, मैं अठारह साल रह के आई हूँ जंगल में। ऐसा है कि पकड़ भी हम लोगों ने किया है, तो ऐसा है कि जब करेंगे नहीं तो खाएंगे क्या। और कई ऐसे भी अपहरण हुए हैं कि आपने कही कि फलाने के पास में इतना इतना धन दौलत है और इतनी इतनी खेती पड़ रही, उसको उठा के लड़का लेके आए, जब उसका रियल पता लगवाया तो उसके बाद में कहीं दस बीघा पड़ रही, कहीं पाँच बीघा पड़ रही, तो मैंने फ्री छोड़ने पड़े हैं। कम से कम बीसों पकड़े फ्री छोड़ने पड़े हैं हमें।
सिद्धांत नाम है मेरा और The Lallantop की जो ये यात्रा है उसमें हम कई तरह के लोगों से कई तरह की बातों को सुनने, समझने और बतियाने का प्रयास करते हैं उन बातों के इर्द गिर्द। और इस क्रम में हम औरैया ज़िले में आए <clears throat> तो लोगों ने कहा कि आए हैं तो वहाँ पे रमाकांत की बालूशाही तो ज़रूर खा लीजिएगा, seema parihar से भी मिल लीजिएगा। seema parihar जिनका पुराना परिचय है कि वो दस्यु समुदाय से ताल्लुक़ रखती थीं, बीच का परिचय था कि वो Bigg Boss में आ चुकी थीं और उसके बाद का परिचय था कि वो चुनाव भी लड़ चुकी थीं। चुनाव भदोही लोकसभा से सात में ने सात में लड़ी ना,
दो हज़ार सात में, ये Bigg Boss से पहले की बात है
Bigg Boss से पहले की बात।
जी।
लोग पूछते हैं Bigg Boss में गई सलमान खान का फोन आता है क्या अभी भी?
हाँ भैया, जब Bigg Boss से मैं गई हूँ तो सलमान खान से कई एक दाएँ बात हुई है और मान लीजिए कम से कम तीन चार साल बात होती रही है।
हम्म हम्म
अब पता नहीं कि वो नंबर बदल दिया है या कोई दूसरे पे रहता है, लेकिन उस नंबर पे घंटी तो जाती रही है, लेकिन अब फ़ोन रिसीव नहीं कर रहे हैं।
हम्म हम्म सलमान खान फोन नहीं उठा रहे हैं।
अब पता नहीं वो अब सलमान ही खान पे है कि दूसरे शख्स पे है, क्योंकि दो चार दाएं हमारी बात हुई है तो ये बता रहे थे कि हम नंबर जल्दी चेंज कर देते हैं, क्योंकि उनका नंबर कुछ लोग ऐसे उनके आशिक बन जाते हैं कि पचास पचास हज़ार तक में नंबर खरीदने को तैयार हो जाते हैं बम्बई के।
हम्म अच्छा।
हाँ, तो हमारी कई एक दाएं हुई है बात उनसे, सलमान भाई से, लेकिन अभी दो तीन सालें होगी तब से बात नहीं हो पा रही है।
हम्म फोन पहले वो कहती थी फोन सीधे वही उठाते थे, सीधे वही।
हाँ जी जी। ये पहले वही उठाते थे। चक्कर एक्चुअली ये था कि पहले मैसेज डाल देते थे। हो सकता है कि किसी उनके प्यारों पर रहता हो, और लेकिन जब हमारा यहाँ से मैसेज जाता था तो उसके बाद में हम कॉल लगाते थे।
हाँ।
लेकिन पहले मैं यही भी बोल के आए थे जब मैं बिग बॉस में थे कि सलमान भाई हमें मैसेज लिखना ज़्यादा आता नहीं है, तो मैसेज का उस टाइम पे जब सलमान भाई से मैं मिले थे तो हमारे पास में छोटा मोबाइल था, जो पहले नोकिया का मोबाइल चलता था बटन वाला, वही था।
हम्म। बटन वाला। हाँ।
और बी एस एन एल की सिम में चलाते थे और बी एस एन एल का नंबर आज भी चल रहा है, लेकिन हटाया नहीं क्योंकि शुरुआत से 2003 से हमारे पास चल रहा है वो फ़ोन।
जब सरेंडर की थी?
नहीं नहीं नहीं, मैंने 2000 में किया था सिलेंडर।
सरेंडर के बाद ही ना फ़ोन ली?
हाँ, फ़ोन तो जब मैं जेल से निकल के आ गए तब मैंने अपने हाथ से लिया है। तब मेरा पहले भाई चलाता रहा ना वो वाला सिम, जब उसने फ़ोन लिया था।
हाँ।
और उस टाइम पे अगर छोटा वाला भी फ़ोन कोई ले ले लेता था तो कहता अरे उसके पास में तो फ़ोन आ गया, क्योंकि पहले रिसीवर चलते थे और हमारे मोहल्ला में एक ही दो जनन के यहाँ रिसीवर थे और किसी के घर में नहीं थे।
हम्म। हम्म।
कहीं से अगर कोई का फ़ोन नंबर आता था तो उसी के घर में आ जाता था। पहले हमारे जो सामने जो ये बिल्डिंग बनी है जो गुप्ता जी का है, तो तब इनके यहाँ रिसीवर था, तो पहले इधर ही फ़ोन ज़्यादा आते थे लोग बागों का, तो कभी बता देते थे, कभी बात हो जाती थी, कभी नहीं हो पाती थी।
हम्म। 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 हम्म।
और जब तक जब तक पहुँचते थे तो हो सकता कट ही जाता था।
हम्म।
तो पहले फिर उसके बाद में घरन घरन एक और चला था, इतना बड़ा डिब्बा सा आता था, उसमें एक एरियल निकला रहता था एंटीना, वो काफ़ी जनन के यहाँ चला है, लेकिन हमारे यहाँ तो नहीं चला है।
हाँ। हाँ हाँ।
आ, हमारे यहाँ फ़ोन हमने हमारे भाई ने पहले ले लिया था, और हम तो जब जेल से छूट के जब मैं पिक्चर अपनी बना चुके थे कृष्णा मिश्रा के साथ में, उसके बाद में भाई ने हमसे लिया था फ़ोन।
हम्म। फिल्म में खुद ही एक्टिंग की सुने?
हाँ जी।
क्या नाम था फिल्म का नाम? Wounded?
Bonded.
Wounded the bandit queen करके नाम था।
नहीं नहीं, क्यों नहीं है बॉन्डेड।
वुंडेड,
हाँ, जैसे कहने का मतलब आप घायल कह सकते हो।
घायल। हाँ। आप थी उसमें और कौन कौन था?
नहीं नहीं, मैल मैल तो हम ही हैं उसमें, और जिसकी ज़रूरत पड़ी वही कनो पकड़ लिया जनता को, उस पर रोल करा लिया।
हाँ। हाँ।
कोई बम्बई का एक्टर है ही नहीं।
हाँ।
लेकिन हमारे डायरेक्टर साहब ने थोड़ी उसमें कमियां कर दी थी। हमने डबिंग के टाइम पे डायरेक्टर साहब को बोला था कि इसमें अंधेरापन ज़्यादा आ रहा है, तो बोले नहीं सीमा चल जाएगी, तो हमने चल जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो देखिए उनकी भी पहली पिक्चर की डायरेक्टरी थी, उनने कई एक पिक्चर में काम किया था, सीरियल में काम किया था, लेकिन डायरेक्टर नहीं बने थे कृष्णा मिश्रा उस टाइम पे।
हम्म। हम्म।
लेकिन पहली पिक्चर के डायरेक्टर कृष्णा मिश्रा seema parihar की फिल्म से हुए। लेकिन ऐसा था कि वहाँ में सब रियलिटी था, फायर भी हुए हैं, रियल, रियलिटी हुए हैं, ये भी नहीं दिखावटी बंदूकें नहीं हैं, सब रियल।
हम्म। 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 Real firing.
हाँ, रियल फायरिंग।
हम्म।
रियल फायरिंग करने में जब हमने पुलिस की मुठभेड़ कर रहे थे, एक दिन जंगल में शूटिंग कर रहे थे, तो एक लड़का इधर का था, तुम्हारे बनारस के और आगे का, उसने उसको रोक दिया था कि तूने कभी फायर किया?
हम्म।
कि बोले नहीं, तो वो दुनालू बंदूक लिए था।
हम्म।
तो उस टाइम पे बादशाह कह दिया था कि जब आगे कोई हो तो आप बंदूक नहीं चला सकते हो, आप बंदूक दिखा सकते लेकिन आप ना चलाना। लेकिन फिर भी फायर कर दिया था, तो एक लड़का यूनिट में मर सकता था, उसकी लग सकती थी, वहाँ पीछे से फायर कर दिया, तो उसके मैंने दो चार थप्पड़ फिर बजाई।
हम्म। अच्छा।
हाँ जी, जो बात के लिए, हाँ भाई किसी की अगर जान चली जाती हंसी हंसी में तो भाई उसका बच्चा तो मैं लौटा के दे नहीं सकती थी।
थप्पड़ थप्पड़ बजा दे। हम्म। हम्म।
और शूटिंग के टाइम में भी हाई कोर्ट का डायरेक्शन था, तो डेढ़ सेक्शन हमारे पास में पीएससी रहती थी जहां शूटिंग करते थे, और जिस थाने के आसपास कर रहे तो वो थाने की पूरा फोर्स रहती थी, क्योंकि रियल शूटिंग हम जहाँ जहाँ जंगल में रुके हैं, जैसे तुम्हारे औरैया का हुआ, जालौन का हुआ, और तुम्हारे कानपुर देहात का जंगल हुआ, कुछ मध्य प्रदेश का आ जाता है, वहीं वहीं मैंने शूटिंग ली है रियल जंगल में।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस टाइम पे दस्युओं को सर्राटा ज़्यादा भी था, उस टाइम पे हम निर्भय से गोली भी चला चुके थे एक दो दाएं, तो इस वजह से
हम्म। कहाँ? अच्छा, गोली वोली चलाने की बात होती है, निर्भय का भी नाम ले लिया आपने।
जी।
आप पर सत्तर केस के मुकदमे थे ना? सत्तर सत्तर मर्डर के केस थे।
नहीं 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 नहीं, हम पे टोटलिंग पैंतीस मुकदमे थे, उसी में मर्डर के थे, उसी में अपहरण के थे।
कितने मर्डर के केस थे? मर्डर के कितने? हम्म।
मर्डर के हमारे पास में दो ही थे, सो एक तीन सौ सात थी, एक मर्डर था,
हम्म। बरी है सब में।
और वो कानपुर देहात का था, एक ये सिकंदर बाकी राजपुर थाने का था। हाँ, उसमें मैं बरी हो गए हैं दो हज़ार पाँच में।
हम्म। कहानी क्या seema parihar की? बहुत बार कैमरे पे बताई होंगी, बहुत जगह बताना पड़ा होगा, इतनी बार, मतलब यूट्यूब खोलिए तो seema parihar, seema parihar, seema parihar, ऐसे ऐसे चलते जाओ चलते जाओ।
जी। नहीं नहीं, यूट्यूब पे पहले नहीं थे।
हाँ।
अ, अभी मान लीजिए कि दो तीन साल पहले जब ये कोरोना काल नहीं था, अ, उसके दो तीन साल पहले से हमने यूट्यूब पे डालना चालू करा था।
हाँ।
उसमें आपने देखा होगा कवि कुमार मनोज का, ये इटावा के रहने हैं, रहने वाले हैं।
हाँ। हम्म।
तो हम लोगों ने घर ही में प्रशस्ति चैनल बनाया है, हमने और मनोज जी ने मिलके, उसी यूट्यूब पे मैं बनाते।
हम्म हम्म।
लेकिन जब से मनोज जी का बराबर फ़ोन आ रहा है, अब तो लखनऊ में ऑफिस हो गया, और लेकिन तब से हम नहीं गए हैं, जब से कोरोना काल आया है तो तब से मैं यूट्यूब में डालने लगे हैं।
हम्म।
पहले मनोज जी ने सबसे पहले एक दाएं वीडियो डाला था बना के, तो मैंने इटावा के पास में काली वाहन मंदिर पड़ता, उसी जंगल में गए थे, जंगल में बैठ के मैंने रियल वीडियो बनाया था।
हम्म। अच्छा।
तो पहले आदमी ये देखता है कि कोई माल खरीदने के पहले अगर ये बिकता है मार्केट में कि नहीं बिकता है, लेकिन ये पता नहीं था कि seema parihar के साथ में अगर किसी तरीके का वीडियो लेंगे तब भी लायक होगा, क्योंकि हम भी नहीं जानते थे कि हमारे चाहने वाले हिंदुस्तान में इतने बैठे हुए हैं।
हम्म।
लेकिन हमें तो तब पता लगा जब हम Bigg boss में गई हूँ।
हम्म। अच्छा ये बताइए, Bigg boss में गई आप, आ, लेकिन उसके काफ़ी पहले चले गए आप, तेरह साल की थी जब आप अगवा करके गए गई।
जी। जी। हाँ जी।
कौन ले गया?
ये लाला राम कुशवाहा नाइन।
किधर गई सबसे? औरैया की रहने वाली है मूलतः आप?
हम रहने वाले पहले हमारा जब हमारा अपहरण हुआ था तिरासी में, तो तब मेरा इटावा जिला लगता था, तब औरैया जिला बना ही नहीं था।
हम्म। तब इटावा जिला लगता था, ठीक है।
जी।
हाँ।
अजीतमल थाना लगता था।
तेरह तिरासी में अपहरण हुआ आपका, गई जंगल में, फिर?
जी हाँ। जी। फिर वहाँ पे मैं तीन सालें रही, मैं हथियार नहीं पकड़ा है।
और मैं यही कहते रहे कि मैं घर जाएंगे घर जाएंगे, लेकिन वहाँ से नहीं निकल पाए। हमें यही पता नहीं।
एक चीज़ पूछना है सीमा जी, पूछ सकते हैं आपकी अनुमति हो तो?
जी नहीं नहीं पूछिए।
आ, एक फिल्म आई थी जो फूलन देवी पे बनी थी, वो मतलब बहुत अच्छी फिल्म है और फूलन देवी की कहानी भी बहुत
हाँ जी। हम्म। हम्म।
ज़्यादा उदाहरणों से भरी हुई है।
जी।
तो अपहरण के बाद जंगलों में कन्याओं के साथ, लड़कियों के साथ क्या उनको देखना पड़ता है, क्या झेलना पड़ता
हाँ। जी जी। नहीं, अपहरण के लिए अपहरण कर सकते हैं बागी लोग, लेकिन उसके साथ में अत्याचार नहीं करेंगे। बस वही अत्याचार है कि आपको अपराधी दुनिया में डाल देंगे, लेकिन अगर ये देखा जाए कि शारीरिक शोषण करते हैं, नहीं करते हैं। क्योंकि अगर जितना दस्यु बना है, लेकिन किस न किसी परिस्थितियों में बना है, नीके भले कोई नहीं जंगल में जाके अपना जीवन काटेगा। किसी न किसी समाज का सताया हुआ होगा, या प्रशासन का सताया हुआ होगा, या घर वालों के सताया हुआ होगा, किसी न किसी कारण कुछ उसके साथ में कारण हुआ होगा, तब बाने जंगल अपनाया होगा। नीके भले कोई नहीं आता। हर व्यक्ति चाहता है कि हमें दो वक्त की खाना मिले, लेकिन चैन का मिले।
है? शोषण नहीं होता आपके हिसाब से जंगलों में?
नहीं, बिल्कुल नहीं होता। क्योंकि जिस दिन हम गए थे हमारी तेरह साल की उम्र थी, और हम एक दो साल रह के नहीं आए, मैं अठारह साल रह के आई हूँ जंगल में। तो हम कैसे माने, जब हमारे साथ में शोषण नहीं हुआ तो हम दूसरे का कैसे विश्वास करेंगे कि हो गए होता है।
हथियार कब उठाएं?
हथियार मैंने उठाया है, हमारा तिरानवे में कनो अपहरण हुआ था, तीन साल के बाद में मैंने हथियार उठाया है। जब हमारे गांव, आप औरैया जिला में अब लगता है क्योटरा गांव पड़ता है, क्योटरा गांव के बगल में एक मल्लाहन का गांव है मढ़ापुर। मढ़ापुर के पास से हम निकल रहे थे तो हमें रास्ते में एक मल्लाह मिल गया, वो हमारे गांव का था मल्लाह। तो उसने जब मिल गया तो उसने पहले पैर छुए, पैर छूने के बाद में उससे बैठ के बतराने लगे। तो बोले कि बुआ जी तुम्हारे मम्मी पापा सब जेल में चले गए और तुम्हारे घर की कुड़की हो गई। तो जब मैंने सुना तो एक धक्का तो लगता ही है।
जैसा बुआ जी कहते हैं आपको, अभी भी मोहल्ले में बुआ जी कह रहे हैं अधिकतर लोगों मैंने सुना, सब बुआ जी कहते हैं।
हाँ जी, हाँ, बहुत सी बुआ जी कहते हैं, बहन जी भी कहते हैं।
अच्छा।
तो उसने जो उसका लगा, क्योंकि हम बबाइन गांव में ज़्यादा करके ये मान लिए सौ परसेंट नब्बे परसेंट हम गांव की बुआ लगते हैं और नब्बे परसेंट दस परसेंट हम बहन लगते हैं।
हम्म।
हमारा ऐसे पिताजी से नाता ही चलता था, उनसे सब यही बाबा कहते थे सब लोग। तो वो ऐसा पर हमसे जो बूढ़े बूढ़े बैठे उनके लड़का उनके हमसे बहुत उम्र में है, वो उनके बाप हमसे बुआ कह के टिरते थे गांव में जब, तो हम उनसे उत्तर ही नहीं देते थे।
हम्म। हम्म। मल्लाह ने बताया कि बुआ जी आपके यहाँ कुर्की हो गई है, मम्मी पापा जेल में।
हाँ, कुड़की हो गई है और मम्मी पापा जेल में चले गए। उसके बाद में हमने Lala Ram से पूछा है कि मैंने आज दिन तक कभी अपराध नहीं किया है, फिर हमारे घर की कुड़की कैसे हुई है?
तो Lala Ram जी ने बताया कि आप जब आपका अपहरण हुआ था, आप एक डेढ़ महीना बाद आपराधिक दुनिया में पहुंच चुकी थी। तो हमने किस तरीके से पहुंचे, जब आदमी कोई अपराध नहीं करेगा कैसे हम पहुंचेंगे? कि वो तो गैंग लीडर के ऊपर रहता है कि हमें कहाँ पर किसका नाम देना है, किसको वारंटेड करना है। तो हमारा एक पैड का उनने कागज़ दिखाया, उसमें कुसमा नाइन का और Lala Ram के नाम का पैड छपा हुआ था। तो उस कार्ड में जब किसी अपराधी जैसे अपहरण किया है तो उनने कार्ड डालते थे वही पैड वाला, उसमें नाम दे देते रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
तब मेरे को पता लगा। तो मैंने वहाँ पर मेरे को ये दिखाई दिया कि अब हम यहाँ से निकलने वाले तो हैं ही नहीं, क्योंकि तीन साल हो गई, तीन साल में हम कभी नहीं निकल पाए हैं।
हम्म।
तो अब तो और रोज तीस दिन दुखते हैं, कभी ना कभी पुलिस से गोली चलती, महीना दो महीने में गोली चलना ही चलना है।
हम्म।
तो हम ये कहते थे कि अब हम कभी ज़िंदगी में डामर की सड़क पर नहीं चल पाएंगे, ना देख पाएंगे, क्योंकि यहीं पे जीना मरना सब यहीं है, पता नहीं किस गोली पे हमारा नाम लिखा होगा, तो किसी दिन पुलिस से मुठभेड़ होगी, गोली लगेगी, यहीं मर जाएंगे।
हम्म। और तेरह साल की जब थी अब अगवा हुई अब उसके पहले पढ़ाई लिखाई कुछ हुई?
जी अब नहीं भैया, हम स्कूल का ना दरवाजा ही नहीं देखा है,
प्राइमरी स्कूल भी नहीं, घरों घरों पे नहीं पढ़ाई वढ़ाई?
कोई भी नहीं। हमारे यहाँ आठवें तक है स्कूल बमाइन गांव में, लेकिन हम कभी गए नहीं।
हम्म हम्म।
क्यों नहीं जाते? जब छोटे थे तो हमारे गांव में एक यहाँ मुराजगंज के पास में बोहरा गांव पड़ता है, वहाँ का एक अध्यापक था प्रिंसिपल, तो वो क्या करता कि लड़का लड़कियन के अगर किसी कॉपी में गलती रहती थी तो पहले पट्टी में पढ़ाई होती थी, काट की पट्टी होती थी, तो वो जब देखता था किसी के में गलती रहती तो वो दो कंकड़ उठाता था जमीन से और यूं दोनों लंकान में दाब के तब फिर वो करना टॉर्चर करता था। तो हम उसको गालियाँ छो, और लेकिन हमारा पता नहीं पैदाइशी क्या पड़ा है कि हम छोटेपन से भी गालियाँ देते थे। तो बान गालियाँ तो अभी भी निकल जाती हैं थोड़ी बहुत।
अभी भी देती हैं? अच्छा, इंटरव्यू में नहीं, इंटरव्यू में बचाइएगा।
हैं? नहीं। <laughs> नहीं नहीं, ऐसा है कि अब जो बुआ कहते हैं, जो लड़का अगर उधम कर रहे खड़े हैं तो उनको गालियां देने का कनौबा हो सौभाग्य हो जाता है ना।
हाँ
अब वो नीके मानते नहीं है तो फिर उनको गालियां भी आ जाती, लेकिन नीके भले अगर गालियां किसी को नहीं देंगे, क्योंकि अब तो हमने बहुत अपनी कंट्रोल पे पाबंदी लगा ली है।
हाँ।
हमारे आ, मैंने 2000 में, 2003 में हमने शिवसेना, 2000 में, 2002 में शिवसेना ज्वाइन की थी इटावा जेल से।
दो में।
तो वहाँ के एक प्रदीप नंबरदार हैं, तो बिन ने हमारी गालियाँ बहुत छुटाई हैं, लेकिन वो कहते हैं कि रुपए में पचहत्तर पैसा तो सुधर गई हो, लेकिन अब पच्चीस परसेंट रह गई हो, लेकिन वो इतनी बनी रहेंगी तो कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी।
हम्म। पच्चीस पैसा भी बचा है। हम्म।
और लेकिन हाँ, ये तो एक कहावत सुनी होगी कि अगर सब कुछ अगर छोड़ के बिल्कुल सीधापन पे जाओ तो ये सामान जीने भी नहीं देता है।
हम्म।
जैसे एक आपने सुना होगा कि एक नांग देवता थे, कहीं जाते थे वो आदमी को काट लेते थे, फुसकार देते थे। जब भगवान जी निकले तो बोले कि जब उनसे आदमियों ने शिकायत किया कि यहाँ पे एक नांग रहता है वो काट लेता है, तो भगवान जी ने नांग को समझाया है कि कई भाई क्यों काट लेता है, क्यों जनता को डराते सताते हो, तो उसने काटना बंद कर दिया।
तो लड़का जो नहीं जाए उसके उंगली करके वो चले आए। अब जब एक दिन भगवान जी निकले तो वे खूना खच्चड़ पड़े हैं नांग देवता। तो उसने पूछा कि ये क्या है? कि महाराज आप ही तो कह गए थे कि किसी को डराना नहीं, किसी को काटना नहीं। तो बोले आपको हमने काटना बंद किया था लेकिन फुसकारना तो बंद नहीं कराया था, आपने तो ऐसा किया कि आपकी दुर्दशा ये हो चुकी है।
अच्छा, फुसकारना मतलब चालू रहेगा थोड़ा बहुत,
तो वो तो रहना ही पड़ेगा, सौभाग्य है ना।
अच्छा, तो बीहड़ में थी, आपने बंदूक बंदूक उठा ली, फिर शादी वादी कैसे, कब, कैसा, कहाँ हुई, क्या?
शादी हमारी हुई थी तीन साल के बाद में, जब हम बंदूक उठा चुके हैं चौथी साल तो कनौत तब
सोलह की थी मतलब उस समय आप जब शादी हुई?
हम हाँ सोलह साल के हो चुके थे।
हाँ।
उसके बाद में शादी का कोई प्रस्ताव नहीं आया था, तब तक nirbhay gujjar आ चुका था हमारे गैंग में। हमारे Lala Ram गैंग का सदस्य था nirbhay gujjar।
गैंग में आ चुका था nirbhay, बाद में अपना अलग गैंग बना लिया था।
और सुनते जाइए, फिर उसके बाद में ये तुम्हारे जो राम आश्रय तिवारी और फक्कड़ बोले जाते हैं, फक्कड़ का गैंग शामिल हुआ तो उनके साथ में भूरे पंडित, जयसिंह गुर्जर, तमाम उनके सभी सदस्य थे।
जी। हम्म।
तो ये प्रस्ताव रखा था फक्कड़ ने Lala Ram से कि ऐसा है कि जब लड़की डिक्लेयर तुमने कर दी है और ये अगर कुंवारी लड़की अगर गैंग के साथ में रह रही तो जनता ये सोचती होगी कि पता नहीं इसके साथ में कौन-कौन टॉर्चर करता होगा, तो ऐसा है कि जो तुम्हारे यहाँ का कोई सदस्य डिक्लेयर है उसके संग में शादी कर दो।
हाँ। क्या हो रहा है। हम्म।
तब भी हमने बहुत नामेट किया कि मैं शादी नहीं करेंगे, तो लेकिन सभी लोगों ने समझाया कि आपको शादी करने के लिए कहा जा रहा है, कोई ये नहीं कहा जा रहा कि तुम इसके संग में घर बसा के कहीं भाग जाओ, ये नहीं कहा जा रहा। तब हमारी पहली शादी nirbhay gujjar से कराई गई थी। वो शादी हमारे साथ में nirbhay gujjar रहे डेढ़ साल है।
हम्म।
डेढ़ साल के बाद में हमने nirbhay gujjar को अपने गैंग से भगा दिया था।
गोली चली थी आपके
नहीं, जिस दिन भगाया था कुछ नहीं चला था। ऐसा हुआ था कि एक दो गांव से हमें nirbhay gujjar की शिकायतें मिली थी और जिस दिन भगाया था तो जमुना के किनारे आ, आ, आपने अगर कभी सुना हो सिकंद, सिकन्ना बरतौल है, तो सिकन्ना इनको हमने भेजा था।
हम्म।
तो कुछ काम से वहां जाके उसके साथ में तीन और गए थे सदस्य, और ये सिकन्ना गांव में जाके उसके बाद में बीजलपुर की जा तरफ मिश्रपुरा गांव पड़ता है, तो मिश्रपुरा गांव में एक नाई के घर में एक औरत के साथ में छेड़खान करके आए थे। तो ये लोग लौटे हैं सुबह के चार बजे। जब हम लोगों ने पूछा कि आप लोगों को इतने टाइम कहाँ लगा, तो इनने नहीं बताया। जब उनको चार गए थे तो चार पे जब डंडा लेके पूछा गया तो वो तीन गए थे, तो बोले कि ऐसे ऐसे आए हैं और जे जे गांव में आके ये एक नाई के घर में गए थे, इनने एक औरत के साथ में छेड़खान करके आए। तो उसी दिन से जी nirbhay ने, क्योंकि दो शिकायतें और मिल चुकी थी, तो हमने कि इसके साथ में रहना गलत है, इसको गैंगई में नहीं रखेंगे।
छेड़खान बस बस छेड़खानी की ठीक।
तो वहीं से nirbhay gujjar को पाँच बजे, वहीं सुबह ही सुबह पाँच बजे गैंग से भगा दिया था कि तेरे को मारेंगे तो नहीं, लेकिन तू यहाँ से गैंग में नहीं रखेंगे, वहीं से भगा दिया था।
अच्छा।
फिर nirbhay gujjar के जाने के बाद में nirbhay gujjar ने कम से कम एक साल बाद हमसे गोली चलाई है। इनने भूरे पंडित से और जयसिंह से कहा जाके कि seema parihar तो आने को तैयार थी, लेकिन Lala Ram ने आने नहीं दिया। तो वो लोग ने कहा कि कैसे आएंगी, तो बोले कि तुम उनसे गोली चलाओ, हमारी आवाज़ सुनेंगी, seema parihar दौड़ी चली आएंगी।
अच्छा।
इस तरीके से उनने आके गोली चलाने के लिए आए। तो हम जंगल में उस टाइम पे थोड़े अलग को रुके थे, जे आके इनने दो तीन फायर किए। फायर करने के बाद में जो चौपे चराने वाले जो बरेदी होते हैं उनको मारपीट करके वो चौपे इनने हका दिए जंगल से।
गोली लगी आपको एक भी?
हाँ जी नहीं।
एक भी गोली लगी आपको?
उसके बाद में सुन लीजिए, तो हमने कहा हमने कि अभी तो दो तीन बज रहे चार, और जंगल से जानवर अभी घर को जाने लगे, बात क्या हो गई है। जब हमने एक लड़के को जाके हमने पूछा, जाके एक लड़के को भेजा जी हमने कि जानवर चराने वाले से पूछिए कि इतने खन चौपे क्यों हाँक रहे जंगल में से।
हम्म।
तब उसने बताया कि पता नहीं कोई गैंग है और कहीं उनको उनको गाड़ी दे रहा नाम लेके, और कह रहा है कि कहाँ पे कहीं Lala Ram और seema parihar दुखे हैं कि उनको बताइए, नहीं तो मैं सबे मारेंगे।
ठीक है।
तो वहाँ से बस उठे, जब हम जंगल में वहाँ पे जहाँ फायर किए थे पहुँचे तो कोई नहीं दिखाई दिया। तो मैंने एक जगतपुर गांव पड़ता है मैयस्ता से ऊपर, वहाँ पे जाके मैंने ऐसी हवाई फायर दो तीन चार ठोंक दिए।
हम्म।
हमने की सोचा हमने कि अगर इधर उधर होंगे तो अगर जवाब खुद ही देंगे और नहीं होंगे तो चले गए होंगे निकल के। तो जब मैंने फायर चार हमने हवाई कर दिए तो कम से कम बीस मिनट बाद मेरे ऊपर फायर आया।
हम्म।
तो मैंने उनको ग्यारह किलोमीटर पीछे को भगाया। इतने दूर की मैं एक व्यक्ति का शकल दिखाई दिया भूरे पंडित का, और जैसे ही हमने फायर मारा है तो धूरा के संगे लुढ़कते हुए दिखाना मट्टी के साथ में।
हम्म।
तब से फिर मैंने मैंने ग्यारह किलोमीटर उनको भगाया, तब तक रात हो गई थी, लेकिन उनके वहीं पर तीन टुकड़ी बन गई, लेकिन किसी की शकल नहीं दिखाई दी है।
कोई मरा उनमें से?
नहीं, मारने के लिए अगर मारते तो हम nirbhay को जमाने के मार देते, लेकिन मारने के उपदेश में गोली नहीं चला रहे थे।
ठीक है।
जी हाँ।
गैंग के आ, गैंग में आपस में बड़ा सुनते थे, गैंग वॉर होता था एक दूसरे गैंग के बीच में।
नहीं, सबसे नहीं होता था, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो आदमी सब कह जाता है।
हम्म। हम्म।
गैंग में देखिए, जंगल में रह के जंगल वाला कोई गैंगवार उसमें दुश्मनी नहीं पालता है। उसी जंगल में हमें रहना, उसी में उनको भी रहना है।
हम्म।
ये तो सब कहावतें हैं, लेकिन जब सामने वाला तुम्हारे ऊपर वार करता रहेगा, तुम एक दाएं माफी दे सकते, दो दाएं दे सकते हो, लेकिन बार बार तो नहीं दे पाओगे, तो फिर आपको भी हाथ चलाना पड़ेगा।
हम्म।
तो भले किसी से हो जाए, लेकिन वैसे नहीं होता था।
अच्छा, इस बात में कितनी सच्चाई है कि यमुना के किनारे के जो गैंग हैं वो परिहार, गुर्जर और इन तरह के इस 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 तरह के गैंग हैं, और जो च, हाँ हाँ, और चंबल के किनारे जो गैंग हैं वो राजपूतों के मान सिंह मोहन सिंह के गैंग है।
जी। नहीं तो परिहार का तो हम ही अकेले थे, और कौन थे? हम्म।
इसमें कितनी सच्चाई है कि जाति जाति भी बटी रहती है गैंगों के बीच में?
नहीं तो जमुना और Chambal के किनारे के तो हम भी हैं।
हाँ।
जितना आ, देखा जाए नदियों के किनारे के और जंगल के किनारे के जो दस लोग हैं, काफ़ी लोग प्लेन के भी हैं।
हम्म।
अब आज की डेट में अगर देखा जाए जहाँ के Lala Ram श्री राम थे, वो भी अपने परिवार के सताए हुए थे और सबसे पहले उनने अपने परिवार ही वाले को, अपने सगे दाऊ के लड़के को, उनके बेटे को मारा था।
हम्म।
<coughs> तो ऐसा नहीं है कि लेकिन आदमी जाता किसी न किसी कारण से है। लेकिन रही बात यह है कि बागी कहीं का हो, लेकिन रहेगा दस्यु लोग जमुना और Chambal के किनारे, क्योंकि बेहड़ ज्यादा पड़ता है और उनको बिना बेहड़ के रुक नहीं सकते हैं।
हम्म। अब बीहड़ खत्म हो गया ना, मतलब बीहड़ में मतलब बीहड़ है मतलब
बेहड़ तो है, लेकिन ये कहो कि दस्यु खत्म हो गए।
एकदम खत्म।
हाँ, अब इस टाइम पे बिल्कुल स्वतंत्र है Chambal जमुना।
अब लोग बताते हैं कि एक गैंग आया है डिजिटल टाइप का, हेलो गैंग, वो पैसा वैसा पैसा।
अब ये तो नहीं हम बता सकते हैं, लेकिन अब होगा, लेकिन वही है कि दिन भर सिटी में रहता होगा, रात में इधर उधर रहता होगा, नहीं बता सकते।
हाँ।
लेकिन अभी खुलकर कोई गैंग अभी यहाँ नहीं दिखाई देता है और बाहर कहीं होंगे तो नहीं बता सकते।
चलिए, nirbhay gujjar गैंग से लड़ाई हुई, फिर आगे की कहानी।
आगे की कहानी कुछ नहीं, उनने दो दाएँ गोली चलाई, उनको गोली चला दिया मैंने, उनने फायर किए, मैंने कर दिए।
ठीक है, ये मुठभेड़ से आगे बढ़िए।
हाँ जी, तो मुठभेड़ होके वे अपने गैंग में रहे, हम अपने गैंग में रहे।
फिर
उसके बाद में जब 2000 हम बरा, हाँ जी,
काम क्या होता था आपका गैंग में? आपका गैंग में काम क्या होता था?
कुछ नहीं, बस अकेला रहना है।
हाँ, कितने मेंबर थे गैंग में?
गैंग में हते 15-20 आदमी
कुल पंद्रह बीस।
बस।
ठीक है, फिर?
फिर जैसे तरीके से जो चल रहा है वो उसी तरीके से चलते थे भाई। दिन में तो हर आदमी छुपता है और रात के अपने डेली का चलना रहता था।
हम्म।
कहीं से पानी भरा, कहीं से आटा डाल लेंगे, कहीं पे जाके सोएँगे जाके, तो यही चलता था।
हम्म।
और वहाँ पे कोई खेती बाड़ी तो है नहीं है भाई, खाने पीने राशन मंगाने के लिए भाई अपहरण करना पड़ता था।
हम्म। कितने पकड़ किए?
ऐसा है कि पकड़ भी हम लोगों ने किया है, तो ऐसा है कि जब करेंगे नहीं तो खाएँगे क्या, क्योंकि जब आ 15 दिन 20 दिन में हो सकता महीना में 4 दाएँ चले, जब गोली चल रही है और हम लोगन को गोली सब प्राइवेट मंगाना है, कोई लाइसेंस तो है नहीं किसी के पास, तो भाई 1 रुपए की चीज़ है हमें 4 रुपए में मिलेगी, तो भाई आमलेशन के लिए और खान पेट के लिए खाने के लिए है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैंने, लेकिन हम अपने, अ, अपने अंदर से अपने दिल से बोल रहे हैं कि मैंने इतना किसी, अ, जनता को नहीं सताया है जो उसकी हमें बद्दुआ लगती रहे, क्योंकि Chambal में जितना रियल बागी था वो कभी ये नहीं करता था, ना किसी का मकान बिकवाता था, ना किसी की ज़मीन बिकवाता था।
हम्म। हम्म।
पहले क्या लिख दिया जाता था कार्ड में, जो लेटर जाता था कि आपके हैसियत से ज़्यादा, और जब तक हमारे पास आप आओगे ना किसी ना किसी व्यवहारी दो चार को लेके आ पाओगे, तो कुछ उसके बा में छोड़ना पड़ेगा।
हम्म।
जहाँ तुम्हारी हैसियत 4 लाख की है, मैंने 2 लाख लिखे हैं, और जब तक आपकी छूटेगी तो लाख पचास हजार पे छूट जाएगी।
मैंने जनता को कभी ऐसा नहीं किया कि उसकी खेती बिकाई हो। और कई ऐसे भी अपहरण हुए हैं कि आपने कही कि फलाने के पास में इतना इतना धन दौलत है और इतनी इतनी खेती पड़ रही, उसको उठा के लड़का लेके आए। जब उसका रियल पता लगवाया तो उसके बाद में कहीं दस बीघा पड़ रही, कहीं पाँच बीघा पड़ रही, तो मैंने फ्री छोड़ने पड़े हैं। कम से कम बीसों पकड़े फ्री छोड़ने पड़े हैं हमें।
हम्म।
ऐसा नहीं है भाई, जब उसके पास में आपने उसको बता दिया कि डेढ़ सौ बीघा खेती है और उसके पास में पचास बीघा नहीं पड़ रही, उसके पास में दस बीघा खेती पड़ रही, तो दस बीघा वाले अपने बच्चे पालेगा कोई वो बदमाश को देगा आके?
ठीक है, चलिए nirbhay gujjar कांड और इसके आगे बढ़ते हैं मिला जुला के।
जी।
फिर क्या हुआ जीवन में, शादी वादी फिर कब हुई, आगे क्या हुआ?
नहीं नहीं, तो हमारी जब nirbhay gujjar से छूट गई थी तो जंगलई मैंने Lala Ram से की थी, उनसे हमारे एक बेटा है।
ठीक है। हाँ। हम्म हम्म।
और उसके बाद में जब Lala Ram encounter में मारे गए हैं तो ये मई के महीने में ख़त्म हुए थे दो हज़ार में।
हम्म। कब मारे गए Lala Ram? साल 2000 में।
हाँ जी।
ठीक है।
और एक दिसंबर को मैंने आत्मसमर्पण किया था। मैंने अपने बड़े भाई से, जो आज दुनिया में नहीं है, उनसे मैंने बोला था, हमने भैया जीना मरना भगवान के हाथ में होता है, हमारे तुम्हारे हाथ में नहीं होता है। अगर हमें मुकद्दर में लिखा होगा बाहर आने का तो मैं बाहर निकलेंगे। तो मैंने 2000 में समर्पण मैंने औरैया में किया था, आ, हमारे बड़े भाई ने।
कौन करवाया था? बड़े भैया ने।
हाँ जी।
Lala Ram जी का encounter कैसे हुआ बता सकती हैं?
लाला का राम का कुछ नव इनके क्षेत्र से मुखबरी लग के आई थी उस टाइम पे। जब Lala Ram ऐसा था कि हमारे जब बच्चा हुआ था तो बच्चा हुआ था बेला में, और उस टाइम पे नहीं, हम मैं कमरा में कपड़ा कमरा कस्बा है, बेला कस्बा है हल्का सा।
हम्म। कहाँ अस्पताल में हुआ था या कहीं पे, कहाँ गांव में हुआ था? हाँ।
तो मैं एक यादव जी का मकान लिए थे, वहाँ पे मैं seema parihar के नाम से नहीं थे, दूसरे नाम से थे। तो हमारे बच्चा हुआ था। उसके बाद में फिर मैंने कमरा चेंज कर दिया था, मैंने रूरा में कमरा ले लिया था।
हम्म।
रूरा में कमरा लिए थे तो उस टाइम पे हमारी भाभी भी बड़ी वाली वहीं पे थी, बड़ा भाई भी था। तो इसके बच्चा हुआ था, छः दिन का बच्चा था। तो Lala Ram घर पे थे, पाँच दिन का बच्चा हो गया था। छठी अटी जो वगैरह होती है उसमें सवेरे सवेरे छठवें दिन बोले कि हम दूसरे गांव में जा रहे, तो इनने मोटरसाइकिल उठाई और चले आए। लेकिन हम लोगन को कहीं अंत बताया जी गए कहीं अंत। और जिस दिन Lala Ram को पुलिस ने अटैक किया है तो Lala Ram के इधर क्षेत्र की चौरासी की एक लड़की साथ में थी, Lala Ram के साथ में, क्योंकि ये लड़की हमारे कमरा जब आई है तो लड़की आई है साढ़े सात बजे, एक दुकानदार छोड़ने आया रूरा का। तब भी हमें उस लड़की भी ने नहीं बताई कि यहाँ पे Lala Ram पकड़ चुके हैं। हमें पता लगा है दस बजे रात के।
अच्छा।
ऐसे लगा है कि जिस मकान में हम रहते थे उस मकान का मकान मालिक सिवली में, सिवली के आगे चौबेपुर पड़ता है कस्बा, वहाँ पे एक बैंक में जाता था नौकरी करने के लिए।
हम्म।
जब वो आया तो उसने हमारे कमरे का गेट बजाया, जो कमरे का गेट खोला, हमने कहा हाँ भैया बताइए। तो उसने एकदम बोला कि दीदी तुमने कि हमारे संग में बहुत धोखा किया। हमने क्यों? कि आपका नाम कहीं गुड्डी नहीं है, आपका नाम seema parihar है।
हम्म।
हमने क्यों, कौन कह रहा है? तो बोले कि वो जो कई जीजा आते थे उनका नाम कहीं का ना फौजी जो भान सिंह हुआ थे, भान सिंह नहीं थे, Lala Ram थे, और वो कहीं यहाँ पे चार बजे पुलिस ने उठा लिया, हो सकता उनका एनकाउंटर हो गया हो।
पुलिस ने मतलब उठाया था, फिर एनकाउंटर हुआ था।
हाँ, उसके बाद में जब उसने भाई मेरा मेरे से कहा है तो उस टाइम ये लगी कि हमारे पैरों तरह से जमीन खसक गई। किसी वारंटेड आदमी का डायरेक्ट कोई नाम लेगा तो उसको यही लगेगा कि पैरों तरह जमीन खसक गई। तो उस टाइम पे हमारा भाई बाहर टहल रहा था और सागर सो रहा था छत पे छोटे वाले भाई के साथ में। तो मैंने जिस तरीके से बैठे थे अपने भाई से कहा कि सागर को उठा के ले आइए, जिस तरीके से बैठे थे मैंने उसी तरीके से निकल के सीधा रूरा स्टेशन वहीं लगा हुआ है थोड़ा था दो खेत की दूरी पे, मैं गए तो वहां से भगवान कृपा से गाड़ी हुई ये खड़ी थी, मैं बिना टिकट लिए उस गाड़ी में बैठ गए। गाड़ी में बैठे जाके मैं सेंटर उतरे जाके कानपुर, कानपुर में मैंने दो घंटा के लिए कमरा लिया एक कमरा पे किराए पे होटल में, वहाँ रुके और पाँच बजे उतर के आ गए। फिर वहाँ से बैक मारा तो मैं दूसरा सिवली होत भाई आए, दूसरे दिन पेपर में दे दिया Lala Ram का एनकाउंटर हो गया और मेरा नाम भी आ गया, मेरे बेटे का नाम भी आ गया। तब इससे मैं अपने बेटे से रामू कहते थे, जब रामू नाम पेपर में आ गया तो वहीं पे नाम चेंज कर दिया बेटे को। बेटा मेरा मात्र तेरह महीना का था उस टाइम पे। तो फिर मैं वहाँ से भाग गए, फिर तो यूपी एमपी कहीं दिल्ली कहीं वैसे, फिर मैं कर करके जब भागते भागते काफ़ी दिन हो गए, तब मैंने अपने बड़े भाई से कहा जिससे करिए, चाहे नेता से करिए चाहे वहाँ से करिए। उस टाइम पे पुलिस प्रशासन भी दबाव बहुत डाले हुई थी।
हम्म।
तो उस टाइम पे एक शर्मा करके एसएसपी था यहाँ औरैया में, उनसे बात करी, डीएम से बात हुई, तो हमने आके औरैया से करा है। लेकिन इतनी गलती हो गई कि औरैया से इसलिए कर दिया हमने समर्पण, लेकिन उसमें जो यहाँ के यूपी के जितने आला अधिकारी में और जितने छोटे नेता थे, जो वादे किए थे एक वादा नहीं पूरा किया। और यही चीज अगर मैं एमपी में करती तो हमें हर सुविधा मिलती।
हम्म। अच्छा, क्या क्या वादा किया गया था?
हाँ, क्योंकि सिलेंडरी सिलेंडरी मध्य प्रदेश में खुली हुई है और यूपी में नहीं खुली हुई है।
हम्म।
अब वादा यही किया था कि आपको रहने के लिए मकान दिया जाएगा, आपके बच्चा है तो उसकी शिक्षा के लिए पैसा दिया जाएगा, आपके लाइसेंस नहीं है तो आपको सुरक्षा के लिए लाइसेंस दिए जाएंगे।
उसके बाद में उनने बोला था कि काम आपके घर की दो जनन की सरकारी नौकरी दिलाएंगे, तो भाई मेरे कोई चीज़ नहीं दिया है, बस ये तोहफा जरूर दे दिया। जब मैं 2004 में 7 मई को जेल से भी जमानत पर रिहा होके आ गए हैं, तो 2006 में जब सब कुछ त्याग के, तो झूठा एनकाउंटर हमारे आ, कुछ दुश्मनों के कहने से पुलिस ने गाजियाबाद में हमारे भाई को दिखाया जाके।
भाई का जो हुआ एनकाउंटर।
जी हाँ, 4 अक्टूबर को 2006 में हुआ है।
अच्छा, छः में एनकाउंटर हुआ, उसके पहले आप तो शिवसेना वगैरह से ज्वाइन कर चुकी थी उसके पहले।
जी हाँ, उसी टाइम किया था जब मैंने जेल में थे।
हम्म।
और उसके बाद में क्योंकि जो शिवसेना का जो चुनाव चिन्ह तीर कमान था, तो उनने उगता हुआ सूर दिया था, उसमें का नाम वो नहीं दे पाया था तीर कमान। लेकिन बाल बालाजी साहब का आता रहा मेरे पास, काफ़ी कहा है, शायद वे जेल पे आने को तैयार हो गए थे कि हम वो लड़की से मिलना चाहते हैं, लेकिन हमने वहाँ पे, क्योंकि हमारा भाई भी उस टाइम पे जेल में पहुँच गया था, तो मैंने उनसे ये कहा प्रदीप नंबरदार से कि एक तो चुनाव चिन्ह नहीं मिला, रही बात है कि मैं भी जेल के अंदर, मेरा भाई भी जेल के अंदर पहुंच गया, तो इसलिए अभी ना पार्टी की तौहीनी होगी ना हमारी तौहीनी होगी, तो इसलिए मैंने पर्चा वापस ले लिया था।
ठीक है, चलिए पर्चा वापस ले लिया, सब कुछ है। अब बात तो थोड़ा सा हल्का करेंगे, बिग बॉस में आएंगे।
हम्म। हाँ आइए।
बिग बॉस में लड़ाई बड़ी होती थी आपकी, सुनते हैं सबसे।
नहीं, अभी भी आ, आप ऐसा करिए, नहीं गलत के, हाँ
आपको वोट आउट किया गया था आपको? चौ, चौथे सीजन में गई थी आप ना, और इलाहाबाद हाई कोर्ट से परमिशन लेने के बाद।
हाई कोर्ट नहीं, हमने यहीं सिविल कोर्ट से लिया था अपने।
अच्छा, सिविल कोर्ट से परमिशन लेने के बाद।
ऐसा था कि हमारे कुछ मिलने वाले थे, ऐसा था कि उस टाइम पे हम कृष्णा मिश्रा से भी थोड़ा नाखुश चल रहे थे, जब इनने बेहड़ फिल्म बनाई थी, पकड़ फिल्म, तो उसके बाद में आ, मैं कहना इनकी कुछ गलतियां थी, हमने बनी किया था।
हम्म।
हमारे पास एक आनंद चौहान करके उनका नंबर आया था, मैं ग्वालियर जा रहे थे, तो उनने हमसे कहा कि मैं एक चैनल के लिए आपको ले रहे, लेकिन जहाँ तक है अपने घर में भी नहीं बताओगे, ना दोस्तन को बताओगे, ना मीडिया वालों को बताओगे। तो हम उस टाइम पे ये कहें कि पता नहीं हमारा दोस्त है कि दुश्मन है। आदमी अगर कहीं के लिए जाएगा, घर वालन को तो बोल के जाएगा कि मैं फला जगह जा रही हूँ, और ये मना कर रहा। और उस टाइम पे हमारे भाई का एनकाउंटर हो गया था, तो हमारे घर वाले सभी डरे हुए थे, क्योंकि मैं हम ही पड़ जाते अपने घर में। तो जब मैंने उससे ये कहा कि अब 2 घंटे बाद फ़ोन करना क्योंकि मैं रास्ता चल रहा है, लेकिन उसने आनंद चौहान बताया, तो बैठे बैठे मैंने नंबर सेव कर दिया। लेकिन इतना अच्छा रहा कि वो एक ही नंबर से फ़ोन करता रहा।
हम्म।
तो उसका फ़ोन 2 घंटे बाद फिर पहुंचा, उससे बात करी, लेकिन एक ही बात बोल दे, किसी को बताओगे नहीं। तो हम उनको 2.5 महीने मना किया।
हम्म।
एक दिन मैं अपने ही दरवाजे पे बैठे थे, उसका मैं बच्चों पे थोड़े गुस्सा थे, तो मैंने बच्चों पे थोड़ा मारपीट कर दी और उस तब तक उसका फ़ोन आ गया, तो गाली दे के उससे भी बात कर दी। हमने कि तू साला चला है, तेरी हम समस्या मेट दें, कभी सुबह कभी दोपहर कभी शाम के फ़ोन लगा के रह जाता है। तो वो माफ़ी मांगने लगा, बोला कि सीमा जी ऐसा करिए कि आप आ जाइए, आप अपना एड्रेस भेज दीजिए, मैं टिकट कराते हैं और आप आ जाइए, हम लोगन को काफ़ी लोगन से मिलने पड़ता है तो हम नहीं आ पाएंगे। अब हम जब तैयार हुए तो हमारे घर वाले नहीं तैयार होने दे।
हम्म।
तो उस टाइम पे औरैया में एक राजीव चड्ढा थे, जो वो पहले डिस्ट्रीब्यूटर थे, टाकी चलाते थे। तो हमारे घर वाले बोले कि किसी न किसी को लेके जाइए। तो हमने क्यों कि तुम पढ़ी लिखी नहीं हो, हिंदी में हो तो थोड़ा बहुत पढ़ लोगे, इंग्लिश और हर चीज़ इंग्लिश में आने लगा है। हमने फिर राजीव चड्ढा से बात की, तो राजीव चड्ढा ने पहले ये कहा कि भाई अभी तो हमें टाइम नहीं है। तो हमने कि भैया आपको मैं ट्रेन से नहीं ले चलेंगे, हम फ्लाइट से ले चलेंगे, आप अगर चलना चाहो तो चलो, नहीं हम दूसरे लड़के को तैयार कर लें। तो जब फ्लाइट का नाम लिया तो राजीव चड्ढा ने हाँ कर दिया। लेकिन घर वाले का यही मतलब रहा कि आज जा रहे हैं लेकिन आज ही वापस होना है। बड़े खने गए तो हमने जब उनको कहा कि वहाँ पे हमने कि वो चुम्बक नहीं लाए होंगे जो seema parihar को चिपका लेंगे, अगर मारेंगे भी तो एक हाथ को हम मार लेंगे तभी हम मरेंगे।
ठीक है, चलिए पहुंची वहां पे।
तो जैसी मैं जाके लखनऊ पहुंचे, लखनऊ से एयरपोर्ट से हमने फ्लाइट पकड़ी, मैं बॉम्बे उतरे और बॉम्बे से जैसी एयरपोर्ट से बाहर निकलिए, सामने सहारा फाइव स्टार होटल बना हुआ है, उसी में आनंद चौहान बैठा, हमें स्टेशन ही रिसीव किया, उसी में मैं बैठे। और एक मान लीजिए कि मैं इतनी देर बैठे हैं कि बस साइन करते गए, एक कॉफ़ी पिए और बस वहीं कहते मेरे सीधा दिल्ली के लिए फ्लाइट था, क्योंकि लखनऊ के लिए हाल मिला नहीं था तो मैंने दिल्ली का कराया था, और दिल्ली से रीवा गाड़ी का टिकट था सीधा कानपुर के लिए।
हम्म।
तो क्योंकि हमारे फफूंद में रीवा गाड़ी खड़ी नहीं होती है, तो हम जाके झींझक में उतरे जाके, और राजीव चड्ढा को मैंने छोड़ दिया, उसे कानपुर जाना था, वो कानपुर उतरा जाके। इस तरीके से मैं Bigg boss में के लिए हाँ करके साइन करके आई। लेकिन मैं बोल के आए थे कि हाई कोर्ट का डायरेक्शन मेरे पास है कि मेरे को हर सप्ताह कोर्ट में पेश होने पड़ता है, हम ऑल इंडिया में कहीं रहे कहीं हो सकते हैं।
कोर्ट, हाँ, साइन, हाँ।
तो बोले कि तुम वहाँ से निकल नहीं पाओ, तो ये राजीव चड्ढा बोले कि हम हाई कोर्ट से करा लेंगे। इसको मैंने हाला पहले मना करिया कि हमें जिस कोर्ट ने आदेश दिया है वो कोर्ट तो दे सकता है, लेकिन हर कोर्ट नहीं कर सकता है ना।
ठीक है।
तो ये राजीव चड्ढा नहीं माना, उन लोगों ने कह दिया कि ऐसा है कि चड्ढा जी देख लीजिए, जो पैसा लगेगा हम पैसा लगाएंगे, आप इनका करना वो करा के आइए। राजीव चड्ढा गए, तब तक डेट आ गई बम्बई जाने की, और यहाँ पे हम अपने वकील से बात करके गए थे कि वकील साहब पहले हम मैं जा रहे हैं बम्बई, और वहाँ से जाके मैं डायरेक्ट कलर्स चैनल वालों से बात कराएंगे, अगर मान जाएंगे तो सही है, नहीं मान जाएंगे कोई हमें ज़बरदस्ती अंदर नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो दो दिन हो गए, जो बम्बई का कनोडा वो रहा वकील, वो हमारा दिमाग खराब करके फेंक दिया।
हम्म।
फिर हमें इतनी तेज गुस्सा वहाँ पे आई, दो चार मैंने उसको गालियाँ दी और आनंद चौहान से कहा हमने कि ये बताइए पहले बिग बॉस और चैनल का मालिक कौन है?
हम्म।
तो बोले कि वो तो कि कुणाल जी हैं। तो हमने कुणाल जी से हमें दो मिनट की मुलाकात कराइए।
हम्म।
तो कुणाल जी से दो मिनट की मुलाकात करी, उनसे पूछा कि हमने कि भैया एक चीज़ में कर सकते हैं कि हमारा वकील स्टाम्प पेपर पे लिख के दे सकता है कि आपके कलर चैनल पे या बिग बॉस के घर में कोई दिक्कत आती है तो उसके जिम्मेदार हम होंगे। तो उसने बोला कि भाई सीमा जी तुरंत कई कागज़ मंगाइए। हमने वकील को फ़ोन लगाया, वकील ने तुरंत कागज़ लेके अपना फैक्स कर दिया, उनके ढेंगा पंद्रह मिनट में पहुंच गया। तो इस कारण से मैं बिग बॉस में पहुंचे।
अंदर क्या होता था? अंदर भले ऐसा अंदर लोग कहते थे, वो लोग बताया जाता था क्या करना है क्या बोलना है।
नहीं, कुछ नहीं रहता है, कोई रियल नहीं वहां पे नहीं रहता है।
हैं।
जिस तरीके से हम तुम यहाँ, मैंने वहां पे बारह हफ्ता रहे हैं, बस मैंने ये देखा है कि ये जिस तरीके से अपनी जिला जेल होती है उसी तरीके से बिग बॉस की जेल होती है।
हम्म। अरे बड़ी वो अच्छी व्यवस्था होती है, जिला जेल जैसी व्यवस्था थोड़े होती है।
नहीं नहीं, पहले बात सुन लीजिए, जेल में रोटी मिलती वहां भी रोटी मिलती, जेल में बनी वही मिल जाएगी, वहां बनाने पड़ेगी।
हाँ। हाँ। हम्म।
हर बंदे का वहां पे न तो घड़ी है, न मोबाइल है, न टेलीविजन है, न न्यूज़पेपर है, कुछ नहीं है। आप अगर जरा से भूल गए कि आज कौन तारीख नहीं है, अगर आप इतना अगर दिमाग में तेज रहे कि मैं किस तारीख में अंदर आए थे, उस हिसाब से तो आप तारीख जोड़ सकते हो, नहीं वो भी भूल जाओगे। दो दिना, दो हफ्ते तीन तो ये लगता है, इतना हफ्ता लंबा लगता है क्योंकि हर व्यक्ति का हर चीज छूटता है और उतने ही में आपको रहना है।
हम्म।
वीआईपी घर बना है, खाने पीने की व्यवस्था है, सब कुछ है, लेकिन भाई मेरे अगर हर आदमी सब जगह घूम रहा है और एकदम अगर किसी चीज में कैद कर दोगे, दुनिया का ये नहीं पता पड़ेगा कि क्या हो रहा है दुनिया में, तो एक बड़ा अजीब सा उलझन पैदा होती है दिमाग में।
हम्म। पर वहाँ पे पैसे वैसे कमाई होती है, बारह हफ्ता कोई रहा तो फीस तो मिलती होगी टेलीविजन की इतनी।
दो हफ्ता नहीं, ऐसा है कि जो आपका तय हुआ होगा कि आप पच्चीस हजार में रह रहे एक कना सप्ताह के लिए कि पचास में रह रहे हैं, तो उस टाइम जे हफ्ता रुकेगा उसका पैसा आपको मिलेगा, उतना हाँ, पूरा कनो मिलेगा।
हम्म। जितना हफ्ता रुक गए उतना उतना पेमेंट आपको मिलता रहेगा। और
जिस दिन आप निकल के आओगे आपको पूरा मिलेगा।
तबीयत तबीयत खराब हो गई, कुछ हुआ दिक्कत तो अंदर डॉक्टर डॉक्टर?
ऐसा है कि अगर तुम्हारी थोड़ी बहुत तबीयत खराब है तो डॉक्टर हर आदमी को बाहर निकाल दिया जाएगा, एक बंदा रहेगा आपके पास में और डॉक्टर आएगा, आपको दवा दे देगा, चला जाएगा। जब आपकी ज़्यादा सीरियस है तो कन्फेशन रूम में आपको ले जाना पड़ेगा, तो वहाँ डॉक्टर इलाज करेगा।
हम्म।
दूसरा रूम बने होते वहाँ पे डॉक्टर पूरा इलाज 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 सब कुछ मिलता है आपको। अगर जुकाम भी हुआ है और बिना दवाई से ठीक नहीं हो रहा है तो आपको दिया।
मनोज तिवारी थे ना आपके साथ?
हाँ जी, डॉली बिंद्रा आई थी बाइकाट एंट्री में, खली भी बाइकाट एंट्री में आया था, पामीला तीन दिन के लिए गेस्ट बन के आई थी।
डॉली बिंद्रा और खली भी था ना? खली भी। हाँ। पामेला एंडरसन।
हाँ जी, हमारे साथ में रहे थे।
हाँ। और कौन कौन आया था?
यही तीन लोग आए, दो लोग आए, तीन लोग आए थे।
मनोज तिवारी कैसे थे?
मनोज तिवारी बढ़िया था, <laughs> हाँ।
<laughs> हैं सही आदमी। डॉली बिंद्रा से झगड़ा होता था उनका,
नहीं, डॉली बिंद्रा से मनोज तिवारी से झगड़ा नहीं होता था, श्वेता तिवारी से झगड़ा होता था।
श्वेता तिवारी से।
जी हाँ, वो लेकिन हाँ मेरी बनती, मेरी सबसे बनती थी, किसी से लड़ाई भी नहीं थी।
श्वेता तिवारी और आपकी बनती थी बहुत।
एक दिन मैंने सोचा भी था कि डॉली बिंद्रा से हम लड़ाई ले लें, मैंने बिग बॉस से बोला भी था।
हम्म।
जब डॉली बिंद्रा श्वेता तिवारी से जब लड़ रही थी, उसने पकड़ लिया था, उसके नाखून बड़े बड़े थे तो श्वेता तिवारी के लग गए थे, और डॉली बिंद्रा ने यूं करके राड मारी थी जिम करने वाली, तो समीर सोनी आगे आ गया था, तो उसके यहाँ पेट में लगी थी, तो इतना काला धब्बा आठ दिन पड़ा रहा था,
हम्म। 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 हम्म।
और उसको बाहर भी निकाला, और फिर कनो बाईकाट एंट्री में फिर दोबारा आ गई दो हफ्ते बाद में।
हम्म।
तो हमें यही पता नहीं कि कितना उनने सच्चाई दिखाई कितना नहीं दिखाई है। मैं लोगन ने ये बोला था कि देखा था कि सीजन थ्री में एक लड़के ने पानी की बोतल खाली करके ऐसे फेंक दी थी, मारी थी, और वो भी बंदे के लगी नहीं थी, फिर भी उसको खड़े खड़े निकाला था।
मारी थी, हाँ।
लेकिन अब की जब सीजन फोर में पता नहीं बिग बॉस ने क्या दिखाया है, डोली बिंद्रा का पूरा चरित्र नहीं दिखाया है कि नहीं, नहीं बता सकते। इसने तो लोहे की राड मारी थी और फिर भी कनो ये दोबारा आ गई थी अंदर।
हम्म। डॉली बिंद्रा, मनोज तिवारी या श्वेता तिवारी से किसी से बातचीत होती है?
नहीं, हमारी मनोज तिवारी से होती, श्वेता तिवारी का मेरा फोन टूट गया, उसमें नंबर चला गया, तो श्वेता तिवारी से बंद हो गई है।
और खली से?
खली से अभी हो जाती है, हाँ खली से हो जाती है।
हैं। खली तो बीजेपी ज्वाइन कर ली है अभी ना, दो दो दिन पहले।
तो क्या हो गया, वो तो बात तो पता नहीं, कभी अखिलेश से मिलन आ जाता, कभी मनोज तिवारी से मिलन आ जाता, कभी किसी से मिलन पहुंच जाता है।
<laughs>
और भाई वो तो भाई पुलिस का, का नाम है, पुलिस है तो अब वो तो कहीं भी जा सकता है।
हाँ। हाँ।
अगर देखा जाए हमारे सीजन में जितने आदमी गए थे सब अच्छे थे।
हम्म।
अगर देखा जाए तो एमए खली की कम हुई है बिग बॉस में जाने से,
हम्म। बाकी सबकी बड़ी है।
सबकी बढ़ी है, क्योंकि खली पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कनो चैंपियन था, तो इसकी पहले से अहमियत बड़ी थी।
हम्म। हम्म।
और सही पूछिए अगर बिग बॉस में आया है सबसे ज़्यादा नंगा किया है डॉली बिंद्रा ने। पहले वो बिरजी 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 करती रही, जब हमारा सीजन से हम निकल आए हैं उसके बाद में इतनी दुश्मनी बांधे बांधी, इतनी बुरी लड़ी है। ये भी जाट पंजाबी था, वो भी जाट पंजाबी था, और फिर डॉली बिंद्रा ने उसकी चीचर लेदर करी है। तो आज अहमियत देखी जाए तो उसकी बिग बॉस में जाने से उसकी कम हुई है।
अब अभी कोर्ट जाना पड़ता है?
हाँ अभी अब है हमारे पास एक मुकदमा है तो जाना पड़ता है।
जाना पड़ता है।
जी हाँ।
पेशी वाला तो खत्म हो गया, हर हफ्ते वाला।
नहीं नहीं अभी चल रहा, अभी मैंने अब हम ये सोचते थे कि अभी एक मुकदमा रहेगा तो एक मुकदमा ये भी खत्म हो जाएगा, बंद हो जाएगा, तो काहे के लिए हम एप्लीकेशन वगैरह लगाएं।
हर हफ्ते पेशी पे। हम्म।
वैसे ये डायरेक्शन हुआ था औरई वाली तारीखन पे, तो मैंने औरैया में लगा दिया था, तो औरई के हमारे ख़त्म हो गए आज कम से कम पाँच छः साल पहले।
हम्म।
पहले से ख़त्म हो चुके हैं। और लेकिन हम वो एप्लीकेशन यहाँ औरैया में दिवाया, तो हम ये सोचते थे कि औरैया में दो फाइलें हैं, एक मुकदमा ख़त्म हो गया है, एक चल रहा है, तो हम ये सोचते ये भी ख़त्म हो जाए, लेकिन ये नहीं जानते अगर कोरोना काल नहीं होता तो अब तक ये भी जजमेंट हो जाता।
हम्म।
तो इस वजह से अभी एक चल रहा है।
खर्चा पानी कैसे चल रहा है सीमा जी?
अभी खर्चा पानी तो भाई मेरे अब दो हज़ार का नाम मान लीजिए दो दो हज़ार अठारह से अभी बिल्कुल बंद चल रहा है।
हम्म।
अब जिस तरीके से हम झेल रहे वो हम ही जानते हैं। चक्कर ये है कि फिल्म मैंने बनाई थी, कृष्णा मिश्रा ने फिल्म का पैसा एक नहीं दिया था।
हम्म।
और दूसरी बात है, बिग बॉस में गए थे, हमें पाँच छः लाख रुपए मिले थे, तो पाँच छः लाख रुपए क्या होते हैं भाई मेरे आज की महंगाई में। रही बात यह है कि अभी तक जैसा है कि कहीं हमारा जैसे आ, मैं मीटिंग करते हैं, कहीं पर किसी का फीता काटने जाते हैं और ज़्यादा करके मैं मीटिंग करते हैं तो उसमें आने जाने का मैं खर्चा लेती हूँ, तो उससे अब इसी तरीके से अपनी बच्चों की गुजर बसर कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
और अब रही बात यह है कि 2018 में कुछ पुलिस वालों ने हमारे दोबारा फिर भाई को छेड़खान करी, आके 2019 में उसको फिर जेल भेज दिया था छोटे वाले को, और उसके बाद में 20 से कोरोना ही काल चल रहा है, तो हर जगह की अभी आना जाना पूरा बंद है।
हम्म। हम्म।
तो अभी बस भगवान कृपा से तुम और की दुआ से चल रहा है खर्चा, लेकिन वही है कि किसी तरीके से समय काट रहे हैं। ना हमारे पास कोई बिजनेस है, ना खेती है।
बच्चे क्या कर रहे हैं?
बच्चे अभी पढ़ रहे हैं, इन साल तो हमारे बेटे को मैंने एडमिशन नहीं करा पाया क्योंकि दो तीन साल से मैं परेशान चल रहे हैं। तो भतीजे का कॉलेज हमें मिल गया था सरकारी, और डाइट कराने थी, बीएससी कर चुके हैं, बेटा भी कर चुका है और भतीजा भी कर चुका है, और इसने डाल नहीं पाया था, और प्राइवेट डालते तो भैया पचास हज़ार रुपये का खर्चा आ रहा है डाइट कराने का, और सरकारी अगर स्कूल मिल जाता तो जयहती की दस बारह हज़ार का खर्चा था।
हम्म।
तो भतीजे को मिल गया था अजीतमल, तो भतीजे को करा रहे हैं, तो अगली साल सोच रहे हैं कि अब उसका अगली साल डराएंगे लड़के का। और चार बच्चों की पढ़ाई का खर्चा है हमारे पास। अब भैया बच्चों की पढ़ाई में खर्चा आजकल कितना होता है जो हर बंदा जानता है कि अब तो पहले की पढ़ाई और अब की पढ़ाई में बहुत अंतर हो गया।
बहुत बहुत।
अब आपकी ताएँ तो पढ़ाई अगर बच्चे की दो ही बच्चे हैं आपके पास में और आपने अगर पढ़ाई कर ली तो बहुत बड़ा काम कर लिया।
चलिए, तो ये थी seema parihar से हमारी बातचीत। इस बातचीत पर हम आपकी राय ज़रूर जानना चाहेंगे।
जी।
अपना ख्याल रखिएगा और Lallantop देखते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।